दोस्तों, भारत सरकार के डाक विभाग द्वारा 15 सितंबर 2021 को एक आदेश जारी हुआ है, जिसकी कॉपी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें बताया गया है कि एटीएम पर जो चार्जेस लिए जाते हैं उनको बढ़ाया गया है। कितना बढ़ाया गया है वो आप इस आदेश में देख पा रहे होंगे। ये आदेश आपका एक अक्टूबर 2021 से लागू हो जाएगा। इसमें बताया गया है कि डेबिट कार्ड रिप्लेसमेंट चार्ज आपको तीन सौ रुपये और GST देना होगा। साथ ही डुप्लीकेट पिन यदि आप जनरेट करवाते हैं ब्रांच के द्वारा तो पचास रुपये और GST देना पड़ेगा। एटीएम या पीओएस पर जो आप एटीएम के द्वारा ट्रांजैक्शन करेंगे वह यदि डिक्लाइन होता है आपके खाते में बैलेंस ना होने के कारण तो उस पर बीस रुपये और GST आपको देना होगा। यदि आप पोस्ट ऑफिस के एटीएम से पीओएस पे कुछ परचेज़ करते हो तो एक परसेंट आपको चार्ज देना होगा। ये एटीएम से पैसे निकालने पर लगने वाले चार्ज, इसमें तीन ट्रांजैक्शन आपके मेट्रो सिटीज़ में और पाँच ट्रांजैक्शन नॉन मेट्रो सिटीज़ में आपके फ्री रहेंगे। उसके बाद आपको बीस रुपये और GST प्रत्येक ट्रांजैक्शन पर देना पड़ेगा। यदि आप पोस्ट ऑफिस के एटीएम से पैसे निकालते हैं तो उसके लिए आपको पाँच ट्रांजैक्शन के बाद दस रुपये और GST जो है देना होगा। साथ ही यदि आप फ्री ट्रांजैक्शन ख़त्म होने के बाद बैलेंस इंक्वायरी या अदर नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करते हैं तो आठ रुपये और GST आपको देना होगा। और यदि पोस्ट ऑफिस के एटीएम से करते हैं तो पाँच रुपये और GST आपको नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए देना होगा। अब आपको एटीएम या डेबिट कार्ड पर एनुअल मेंटेनेंस चार्ज भी देना होगा, जो एक सौ पच्चीस रुपये और GST होगा। साल का जो चार्ज एनुअल मेंटेनेंस लगता है वो एक सौ पच्चीस रुपये और GST आपको देना होगा। साथ ही SMS चार्ज जो लग, लगने वाले हैं वो SMS चार्जेस जो लगने वाले हैं वो हैं बारह रुपये इंक्लूडिंग GST. इसमें आपकी GST इंक्लूड है, बारह रुपये आपके साल के SMS चार्जेस लगेंगे। ये सारे के सारे चार्जेस जो हैं एक अक्टूबर 2021 से लागू हो जाएंगे। Thanks for watching. Like, comment, share and subscribe the channel. Thank you.